हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? आपका स्वागत है आपके अपने favourite gaming YouTube channel game definition में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाली है और ये देखिए, मैंने अपनी कार को एक इनविजिबल प्लेटफॉर्म पे खड़ा कर रखा है। ये एकदम कूल है ना? तो चलो हम जल्दी से अपनी कार में सवार हो जाते हैं और इसे ले चलते हैं कर्नल कोर्टेज के पास। वाह दोस्तों, ये तो एकदम कमाल की जंप थी। तो अब मैं अपनी गाड़ी को यहाँ से राइट मोड़ लेता हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको याद होगा, पिछली वीडियो में हमारे टॉमी ने कर्नल कोर्टेज के राइट हैंड गोंजाल्विस को क्या मस्त तरीके से धूल चटाई थी, जिसके बाद vice city की सारी पुलिस हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ गई थी और हमने क्या मस्त तरीके से अपनी गाड़ी को vice city की पुलिस के चंगुल से बचा लिया था। और ये लो, हम पहुंच भी गए। तो मैं जल्दी से उस पिंक गोले में जाकर कर्नल अंकल को आवाज लगाता हूँ। कर्नल अंकल,
टॉमी यहाँ आओ, मैं इधर बैठा हूँ। आओ मेरे साथ बैठकर कल के बासी भोजन का आनंद लो।
थैंक यू अंकल, मगर मैं घर से खाना खाकर आया हूँ।
टॉमी, तुम मेरे बच्चे जैसे हो। तुम मेरे मिशंस को बहुत अच्छे तरीके से अंजाम देते हो, मगर आज वाला काम बहुत ही खतरनाक है।
क्या इससे मुझे मेरा गुम हुआ माल मिल जाएगा?
टॉमी, तुम बहुत जल्दबाजी करते हो। मुझ पर भरोसा रखो, तुम्हारा माल बहुत जल्दी मिल जाएगा। मेरे छोकरे लोग अपनी पूरी ताकत लगाकर तुम्हारे माल की तलाश कर रहे हैं।
हाँ हाँ, मुझे तुम्हारी बात पर भरोसा है।
मगर पहले तुम मेरा एक काम तो कर दो। तुम मेरी जगह जाकर कुरियर बॉय से मिलो, वो तुम्हें एक महंगी चिप देगा, उसे लाकर मुझे दो।
मुझे कर्नल अंकल ने कहा है कि मॉल में जाकर वो चिप लेकर आओ। तो चलो दोस्तों, हम जल्दी से अपनी इस गाड़ी में सवार होकर चलते हैं उस मॉल की तरफ। दोस्तों, ये कार एकदम कूल है ना, ये vice city में सबसे तेज चलने वाली रेसिंग कार है। तो ये लो, मैं यहाँ अपनी गाड़ी को आगे से लेफ्ट मोड़ लेता हूँ। दोस्तों, मुझे मैप में एक पीला निशान भी दिख रहा है जहां पर मुझे जाना होगा, तो मैं अपनी गाड़ी को जल्दी से उसी तरफ ले चलता हूँ। और ये लो, हम उस मॉल में पहुंच भी गए। तो मैं यहाँ से एक शॉर्टकट ले लेता हूँ। ये लो दोस्तों, अब मैं अपनी गाड़ी को यहीं पर छोड़कर जल्दी से अंदर जाकर वो चिप ले लेता हूँ। ये क्या, यहाँ तो मुझे कोई नहीं दिख रहा, शायद ऊपर होगा। तो मैं यहाँ सीढ़ियों से ऊपर जाता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये खड़ा वो आदमी। ओए, क्या तेरे पास ही वो चिप है?
ओटा टोटो पिंगा पिंगा पो कुट्टा कुट्टी कुकू पोरा पो।
क्या बोला? कोर्टेज ने मुझे भेजा है, जल्दी से वो चिप दे दो।
फिला पिंगा पी।
पुलिस ने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, अपने आप को पुलिस के हवाले कर दो।
नालायक, तुम्हारा पीछा करके पुलिस यहाँ तक आ गई, भागो।
अरे भाई, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे छोड़ दो। ये क्या दोस्तों, अब मुझे यहाँ से भागना होगा क्योंकि ये पुलिस वाले तो मेरी बात मान ही नहीं रहे। पता नहीं वो कुरियर बॉय कहाँ पर भाग गया। अरे वो तो बाइक पर यहाँ से भाग रहा है, तो मैं जल्दी से इस बाइक पर उसका पीछा करता हूँ। ओए, वो चिप मुझे दे दे।
दोस्तों, वो बाइक को बहुत तेज दौड़ा रहा है, मगर आज मैं उसको छोड़ने वाला नहीं हूँ। मुझे उसे पकड़कर उससे वो महँगी चिप छीननी होगी। लगता है वो यहीं पर फंस गया है, तो मैं बाइक से उतरकर उसे पकड़ता हूँ।
तुझ में हिम्मत तो है नहीं, मुझे पकड़ कर दिखा।
दोस्तों, वो तो हमें चैलेंज कर रहा है, तो चलो मैं जल्दी से आज उसको पकड़ लूँगा। और ये मेरे सामने ही है, तो मैं उसे अपनी बाइक से टक्कर मारता हूँ। ये क्या दोस्तों, वो तो गिरा ही नहीं। ये देखो वो यहाँ सड़क पर कैसे करतब दिखाते हुए बाइक को भगा रहा है, मगर अब मैं उसे छोड़ने वाला नहीं हूँ। देखो दोस्तों, वो तो जमीन पर गिर गया है और आज मैं उसे उठने का मौका ही नहीं दूँगा। इसे यहीं पर टपका दिया। और ये लो, हमें वो चिप वाला बैग भी मिल गया है, तो मैं जल्दी से अपनी इस बाइक पर चलता हूँ कर्नल कोर्टेज के पास। ये क्या दोस्तों, यहाँ पर तो पुलिस मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ गई है, तो मैं यहाँ से एक शॉर्टकट ले लेता हूँ। दोस्तों, मुझे इस घास पर अपनी बाइक को थोड़ा संभाल कर चलाना होगा। ये क्या फ्रेंड्स, ये बाइक तो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है, मगर मैंने इसे फिर भी संभाल लिया है। तो मैं अब यहाँ आगे से अपनी बाइक को जंप करवा लेता हूँ और ये हम चले। वाह दोस्तों, हमारी बाइक ने तो हवा ही हवा में पूरा रास्ता कवर कर लिया है। और ये दोस्तों, मुझे अपनी बाइक को ध्यान से जमीन पर उतारना होगा। वाह फ्रेंड्स, मुझे तो ये जंप लगाकर चार सौ रुपए भी मिल गए, मजा ही आ गया। तो अब मैं जल्दी से अपनी बाइक को इसी सड़क पर सीधा ले चलता हूँ कर्नल कोर्टेज के पास, क्योंकि ये सड़क बिल्कुल वहीं पर ही जाएगी। दोस्तों, आज तो यहाँ सड़क पर ट्रैफिक बहुत कम है, लगता है कोई छुट्टी का दिन है। तो मैं अपनी बाइक को जल्दी से कर्नल की बोट की तरफ ही ले चलता हूँ और मैं मैप के अकॉर्डिंग अपनी बाइक को मोड़ लेता हूँ। ये क्या दोस्तों, पुलिस ने तो हमें झाड़ियों में धकेल दिया। तो मैं यहाँ पर अपनी बाइक को जल्दी से रेस देता हूँ और इसे ले चलता हूँ कर्नल के पास, क्योंकि कर्नल बेसब्री से हमारा इंतजार कर रहा होगा कि हम उसके लिए वो चिप लेकर आएँगे। और ये लो दोस्तों, हम पहुँच गए हैं। तो मैं बाइक को यहीं पर छोड़कर जल्दी से इस पिंक गोले में जाता हूँ। दोस्तों, मेरा ये मिशन तो पूरा हो गया और इसके लिए मुझे पाँच सौ रुपए भी मिल गए हैं। एकदम मजा ही आ गया। मगर मेरा दिल कर रहा है कि मैं कर्नल साहब का एक और मिशन कर दूँ, तो मैं इस गोले में वापस जाता हूँ।
टॉमी, तुम अगले मिशन के लिए तैयार हो तो मैं तुमसे सीधा काम की बात करता हूँ। डियाज ने मुझे उसकी एक डील की रखवाली के लिए कहा है।
क्या ये डील खतरनाक होने वाली है?
हाँ, इसलिए मैंने तुम्हें इस काम के लिए चुना है मेरे दोस्त। मैंने कार पार्किंग में एक बंदूक छुपा रखी है, उसको वहाँ से उठाकर डियाज की मदद करने के लिए जाओ। All the best Tommy.
दोस्तों, कर्नल ने मुझे डियाज की मदद करने के लिए कहा है, तो चलो मैं जल्दी से अपनी बाइक पर बैठकर इसे कार पार्किंग की तरफ ले चलता हूँ, क्योंकि वहाँ पर कर्नल ने मुझे कहा है कि एक खास गन पड़ी है और कार पार्किंग यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है। तो मैं आगे से लेफ्ट मोड़ लेता हूँ। मुझे याद है इसी सड़क पर सीधा जाने के बाद मुझे पार्किंग मिल जाएगी, तो मैं यहीं पर अपनी बाइक को सीधा दौड़ाते हुए जाता हूँ। ये देखो दोस्तों, हम पार्किंग के पास भी पहुंच गए हैं। तो मैं अपनी बाइक को जल्दी से अंदर ले जाता हूँ और उस गन को ढूँढने की कोशिश करता हूँ। ये रही दोस्तों, हमें गन मिल गई। तो मैं जल्दी से जाकर उसे उठा लेता हूँ।
अय्यो, तुम तो एकदम कमाल का खिलाड़ी है।
क्या तुमको कोई और काम नहीं है? हमेशा मेरे पीछे क्यों पड़े रहते हो? बोलो, क्या तुम मेरे साथ मिलकर काम करना चाहते हो?
हाँ, हमको तुम्हारा साथ काम करने में खुशी होगा। मेरा नाम लाइस है और तुम्हारा?
मेरा नाम Tommy Versetti है। चलो चलते हैं। आज गाड़ी मैं चलाऊंगा और तुम गाड़ी में दूसरी तरफ से आकर बैठ जाओ।
हमरे लिए भी रुकने का।
अच्छा लेंस, मुझे अपने बारे में तो कुछ बताओ।
अय्यो टॉमी, क्या तुमको याद है जब तुम पहली बार vice city में आया था और विक्टर के साथ डील करते वक्त कुछ गुंडा लोगों ने तुम पर हमला कर दिया था और उस हमला में विक्टर मारा गया था?
हाँ मुझे याद है, मगर तुम विक्टर को कैसे जानते हो?
अय्यो टॉमी, मैं उस विक्टर का छोटा भाई है।
ये लो लेंस, हम डील वाली जगह पर भी पहुंच गए हैं, बाकी की बातें बाद में करेंगे। वो देखो, लगता है डियाज भी आ गया।
क्या तुमको कोर्टेज ने यहाँ भेजा है?
हाँ, वो लोग किसी भी वक्त आते होंगे, हमें किसी सही जगह पर छुप जाना चाहिए।
हम बालकनी में जाता, तुमको छत पर खड़ा होना मांगता।
तो चलो दोस्तों, हम जल्दी से सीढ़ियों से ऊपर जाते हैं। ये लो, यहाँ पर क्यूबन्स भी आ गए और मुझे सिर्फ इनकी डील को पूरा होते हुए ही देखना है और साथ ही साथ डियाज और लेंस की हेल्थ का भी ध्यान रखना होगा। ये तो बहुत आसान मिशन लग रहा है, पता नहीं कर्नल कोर्टेज इसको इतना खतरनाक क्यों बता रहे थे।
अय्यो टॉमी, तैयार रहने का, गुंडा लोग किसी भी वक्त आता होगा। ये लो, वो आ गया।
इन्होंने तो यहाँ पर आते ही हमला कर दिया, तो मैं जल्दी से इनको टपका देता हूँ। ये लो दोस्तों, एक और कार भी आ गई और मैं इन दुश्मनों को भी फटाफट ठिकाने लगा देता हूँ। पता नहीं अब और कितने लोग आने वाले हैं। ये लो दोस्तों, ये कार तो उल्टी आई है, तो मैं इसमें से निकलने वाले सभी दुश्मनों को भी मजा चखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, इसका तो मैं घुटना ही तोड़ दूंगा। और ये तो गया। दोस्तों, इस तरफ से तो और कोई गुंडा नहीं आ रहा, अब मैं दूसरी तरफ भी नजर रखता हूँ। वो देखो दोस्तों, वो दूर एक वैन आ रही है, तो मैं जल्दी से उसको भी फोड़ डालता हूँ ताकि उस वैन में जितने भी गुंडे आए हैं वो एक साथ ही नष्ट हो जाए। और इस कार में तो आग भी लग गई जिससे ये फट चुकी है। तो मुझे लगता है दोस्तों अब यहाँ पर और कोई गुंडा नहीं आने वाला, हमने सभी गुंडों को यहाँ से भगा दिया है। मगर ये क्या, अभी ये एक और कार आ गई, इसमें से दो गुंडे उतरे हैं, तो मैं जल्दी से इसको मार देता हूँ। ओए छछुंदर, तू तो गया। और एक गुंडा ऊपर लेंस के पास भी गया है, तो मैं उसको भी टपका देता हूँ।
यहाँ ऐसे मत खड़े रहो, उनको पकड़ो और मेरा पैसा वापस लाओ।
तो दोस्तों, मैं इस गन को उठाकर बाइक पर सवार हो जाता हूँ और उस वाले बाइकर का पीछा करता हूँ। वो हमारे डियाज का बैग लेकर भाग गया और इसी डील की रक्षा करने के लिए कोर्टेज ने हमें यहाँ पर भेजा था और ये हमारे होते हुए यहाँ से बैग लेकर कैसे भाग गया, इसलिए आज इसको तो सजा मिलेगी ही मिलेगी। तो मैं जल्दी से इस पर गोलियां चलाता हूँ और ये देखिए दोस्तों, वो तो एक मिनट में ढेर हो गया। अब मैं फटाफट इस बैग को उठा लेता हूँ और अपनी बाइक पर वापस जाता हूँ डियाज के पास। फ्रेंड्स, यहाँ vice city में तो डियाज के बहुत सारे दुश्मन हैं और यहाँ इस डील को तो बहुत ज्यादा खतरा भी था, शायद इसलिए ही कर्नल कोर्टेज ने हमें यहाँ इस डील की रखवाली के लिए भेजा था। तो मैं फटाफट यहाँ इन पतली पतली गलियों में से अपनी बाइक को जल्दी से ले चलता हूँ डियाज के पास और ये खड़ी डियाज की गाड़ी। तो मैं अपनी बाइक को यहीं पर रखकर उस पिंक गोले में जाता हूँ।
मैं अभी भी ज़िंदा हूँ और ये सिर्फ़ तुम्हारी मदद से हुआ है बच्चे। तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम Tommy Versetti है।
मैं तुमसे जल्दी मिलूँगा, तुम तैयार रहना।
अरे वो लेंस का बच्चा कहाँ गया? दोस्तों, हमारा ये मिशन तो पूरा हो गया और हमें इसके लिए पूरे एक हजार रुपए भी मिल गए हैं। मगर अब मैं आपको एक बहुत ही खास बात बताता हूँ। ये जो डियाज की कार है ना, ये हमारी vice city में सबसे ज्यादा मजबूत गाड़ी है। इससे ज्यादा मजबूत गाड़ी हमारी पूरी vice city में नहीं है। और सीधे शब्दों में कहूं, अगर आपको ये गाड़ी मिल जाती है तो ये किसी वरदान से कम नहीं होगा। अभी मैं आपको अपनी बात साबित भी करके दिखा दूंगा।
बेटा, क्या तुम मेरे लिए काम करोगे?
पैसा मिलेगा तो कुछ भी करूंगा। ओए लेंस, मुझे इसकी कार बहुत पसंद आई है, मैं अभी इसको चुराना चाहता हूँ।
पर तुम ऐसा कैसे करेगा मैन?
तू ऊपर चल, मैं तुझे करके दिखाता हूँ। दोस्तों, आप भी तैयार हो जाइए क्योंकि अब हम डियाज की गाड़ी चुराने वाले हैं और उसके लिए हमें इस डियाज को टपकाना होगा। तो मैं फटाफट डियाज और इसके चमचों को गोली मार देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मिशन फेल हो गया है। तो अब मैं जल्दी से नीचे जाकर इस गाड़ी को हथिया लेता हूँ। तो चलो अब हम फटाफट इस कार को किसी सुनसान एरिया में ले जाते हैं और फिर मैं आपको इस कार की सभी खास बातें एक एक करके बताता हूँ। हाँ दोस्तों, ये हमारे सामने तो बहुत बड़ा बीच है, ये एकदम सही जगह रहेगी। तो चलो दोस्तों, पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कार बुलेट प्रूफ है, मतलब कि इस पर कितनी भी गोलियां चलाओ इसे कुछ नहीं होता, ना ही इसके शीशे टूटेंगे और ना ही कभी इसके टायर फटेंगे। तो अब मैं आपको इसकी दूसरी खासियत बताता हूँ। ये कार फायर प्रूफ भी है, मतलब कि इसमें कभी भी आग नहीं लग सकती। देखो, मैं यहाँ पर फ्लेम थ्रोवर से इस पर इतनी आग बरसा रहा हूँ, मगर ये कार जलने का नाम ही नहीं लेती।
अब ये देखिए इस कार की एक और स्पेशल ताकत, ये कार डैमेज प्रूफ भी है। अभी मैं चैन सो से इस पर इतने कट मार रहा हूँ मगर इस कार को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मतलब कि ये कार जैसी है एकदम वैसी ही रहने वाली है। और अब देखिए इसकी सबसे मस्त पावर, ये कार एक्सप्लोजन प्रूफ भी है। अभी मैं इस पर रॉकेट लॉन्चर से हमला करता हूँ और ये देखिए इस पर कितना बड़ा भी धमाका हो जाए इस कार का कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। दोस्तों साथ ही साथ ये कार कोलिजन प्रूफ भी है, मतलब अगर कोई और कार या ट्रक इस पर टक्कर मारेगा तो उसी कार को नुकसान होगा, हमारे इस कार का कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करो और हमें कमेंट बॉक्स में भी बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से स्क्रीन के लेफ्ट साइड में दिख रहे हमारे चैनल के लोगों को दबाकर सब्सक्राइब भी कर लो। तो ओके फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।